फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Cric11 Prediction में। गाइस gt vs mi के बीच में आईपीएल का जो पांचवा मुकाबला खेला जाएगा, दोनों टीमों का पहला मुकाबला है। मुंबई इंडियन भी अपना पहला मुकाबला खेलने वाली है गुजरात टाइटंस की टीम। पिछले बार आप लोगों को मालूम है फाइनल में गई थी, लेकिन शिकस्त खा गई थी जडेजा के हाथों। तो यहाँ पे इन लोगों का भी पहला मुकाबला रहने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट मुकाबला है दोनों टीमों के लिए। आप लोगों को मालूम है रोहित शर्मा ने कैप्टनसी छोड़ दी है। सामने वाली टीम के और गुजरात टाइटंस के ही हार्दिक पांड्या आए हैं मुंबई इंडियन में, और वही इस मैच की कैप्टनसी भी करने वाले हैं। और सामने उन्हीं के जो 2022 की विनर टीम रहने वाली है गुजरात टाइटन। कौन से खिलाड़ी आप लोगों को गाइज अपने टीम में लेके चलने हैं, कौन से खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि आप लोगों को ये मालूम है ना, हर दिन 11 लोग करोड़पति बन रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो इस लीग में आप लोगों को कौन से अपने 11 धुरंधर उतारने हैं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक चीज़ हम लोग फुल डिटेल में आप लोगों को देने वाला हूं। क्या कुछ आप लोगों को दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग 11 रह सकती है, ऐसे ऐसे खिलाड़ी बताऊंगा ना जिनको 2% 4% लोग टीम में ट्राई कर रहे हैं। ग्राउंड रिकॉर्ड क्या रहेगा, Pitch Report क्या रहेगी, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। बस एक काम आपको करना है कि वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को आपको स्किप बिल्कुल नहीं करना है। वीडियो को आप लोगों को फुल वॉच करना है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए telegram के चैनल पे आ जाइएगा, जिसका कि लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है इसी वीडियो के नीचे। और लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से Cric2580 आप चाहो तो लिख करके सर्च करके भी आ सकते हो। आना तो 4 नवंबर का पिंड मैसेज होगा, एक बार आप इस मैसेज को जरूर चेक कर लेना। आफ्टर टॉस बिल्कुल फ्री टीम यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाती है, क्योंकि मेरे नाम से काफ़ी ज़्यादा लोगों ने फेक चैनल वगैरह क्रिएट किया हुआ है, तो मैं चाहूँगा कि आप लोग सही जगह पे ही आइए। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्लेइंग 11 से स्टार्ट करते हैं कि दोनों टीमों की क्या कुछ प्लेइंग 11 हो सकती है, कौन से खिला-, खिलाड़ी कहाँ पर खेलने वाले हैं, कौन से बैट्समैन आप लोगों को लेके चलने हैं, कौन से ऐसे बॉलर्स आप अपने टीम में पिक करके चल सकते हो जो कि अपने ओवर कंप्लीट करने वाले हैं, कौन खिलाड़ी डेथ में बॉलिंग करेगा, कौन इंपैक्ट खिलाड़ी हो सकता है, सब कुछ वीडियो में बताऊंगा आप लोगों को। तो जीटी के तरफ से शुभमन गिल जो कि टीम के कैप्टन भी हैं, न्यू कैप्टन है, ओपन करते हुए दिख जाएंगे वृद्धिमान साहा के साथ। पिछले साल ऑरेंज कैप शुभमन गिल नहीं जीती थी। अगर फॉर्म की बात की जाए तो टी ट्वेंटी में बहुत ज़बरदस्त इनका फॉर्म है। वहीं साहा की बात की जाए तो इनका फॉर्म कोई बहुत अच्छा नहीं है, अगर एक से दो मैच छोड़ दिया जाए तो। साई सुदर्शन पिछले साल इनका भी बहुत अच्छा गया था और इस साल ये भी प्रमुख दावेदार रहने वाले हैं ऑरेंज कैप के लिस्ट में। अजमतुल्ला ओमरजाई पिछले साल वर्ल्ड कप में जिस प्रकार इस बंदे ने खिलाड़ी दी, अ, मतलब इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस दिया है, इनको तो भाई लाना ही था टीम में और मुझको लगता है प्लेइंग 11 का हिस्सा भी रहने वाले हैं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, कैप्टेंसी मटेरियल खिलाड़ी हैं। किलर मिलर बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, मिडिल मडल को ये संभाल सकते हैं गुजरात के। अभिनव मनोहर की बात करते हैं, इनका रिसेंट फॉर्म देखिएगा ठीक ठाक सा फॉर्म है, तो अगर टॉप ऑर्डर क्लैप्स करता है जीटी का तो ये खिलाड़ी आप लोगों को ग्रैंड लीग में ब-, बहुत मतलब हेल्पफुल साबित हो सकता है। 6 नंबर बैटिंग क्रम रहने वाला है।
राहुल तिवतिया फॉर्म इनका देखिएगा, इनका भी फॉर्म ठीक ठाक है, ग्रैंड लीग में आप चाहो तो ट्राई करके चल सकते हो। खान साहब आप लोगों को काफ़ी लंबे वक्त क्रिकेट से खेल मतलब जुड़ते हुए दिखेंगे। रिसेंट फॉर्म हमेशा इनका अच्छा रहता है, रहता है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है। स्पेंसर जॉनसन फॉर्म देखो, हर मैच में दो विकेट, तीन विकेट, चार विकेट निकाल रहा है। इनको बहुत कम लोग टीम में ट्राई करने वाले हैं और अगर ये खेलेंगे ना तो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। यहीं पे आप एक चीज़ मेरी मार्क कर लो ना, ये खिलाड़ी खेलेगा तो ग्रैंड लीग में डायरेक्ट इनको कैप्टनसी दे देना। बाकी मोहित शर्मा का फॉर्म देखना चाहो देख सकते हो, देखो विकेट निकाल रहे हैं तो गुच्छे में तीन विकेट चार विकेट निकाल रहे हैं, अदरवाइज इनका विकेट का खाता भी नहीं खुलता है। आर साई किशोर की बात करते हैं तो डिसेंट सा इनका फॉर्म है। अब दूसरी जो कि मुंबई की टीम है, शर्मा जी के साथ आप लोगों को ईशान किशन ओपन करेंगे। रोहित शर्मा बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, आईपीएल में देखो कभी ये खिलाड़ी ऑरेंज कैप नहीं जीता है। एक बार इमेजिन करो यार, क्रिकेट जगत का इतना बड़ा खिलाड़ी, ओडीआई क्रिकेट में तीन दोहरे शतक और इंटरनेशनल में टी ट्वेंटी आई में पांच शतक, लेकिन यहाँ पे आईपीएल में एक भी ऑरेंज कैप नहीं जीतना मतलब बहुत बड़ी बात है यार। रोहित शर्मा जैसा खिलाड़ी ऑरेंज कैप नहीं जीता है। इस साल कैप्टन नहीं है, उतना प्रेशर नहीं रहेगा, इस साल खुल के खेलने वाले हैं जैसा कि वर्ल्ड कप में ये खेल रहे थे। और इन्हीं के साथ ईशान किशन ओपन करेंगे, हालिया फॉर्म इनका बहुत अच्छा है। तिलक वर्मा पिछले साल बहुत ज़बरदस्त इनका परफॉर्मेंस था, लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे। बाकी टीम के न्यू कैप्टन हार्दिक पांड्या हैं। आप लोग बताना आप इनके कैप्टनसी से खुश हो कि नहीं खुश हो। मुझे तो लगता है रोहित शर्मा को ही कैप्टन रहना चाहिए था। बाकी पाँच नंबर पे आप लोगों को टिम डेविड खेलते हुए दिख जाएंगे। उसके बाद मोहम्मद नबी आप लोगों को इनके टीम के तरफ से दिख जाएंगे। निहाल वदेरा पिछले साल इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था। ग्राड कोटजे ये भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, आप लोगों ने वर्ल्ड कप में इनका परफॉर्मेंस देखा होगा, काबिल तारीफ परफॉर्मेंस था। बाकी ल्यूक वुड, जसप्रीत बुमराह इंपॉर्टेंट खिलाड़ी और पीयूष चावला, कुछ ये ग्यारह इनकी हो सकती है, ठीक है। अगर दोस्त बात की जाए इनके तरफ से जो भी खिलाड़ी बेंच पे हैं, केन विलियमसन देखो बेंच पे शो हो रहे हैं, लेकिन हो सकता है ये खिलाड़ी बेंच पे बैठने वाला खिलाड़ी नहीं है भाई, ये आप लोगों को प्लेइंग इलेवन में आता हुआ दिख सकता है। बाकी यहाँ से आप लोगों को मालूम है ना इंपैक्ट खिलाड़ियों का रूल चल रहा है, तो कोई भी खिलाड़ी अगर किसी भी टीम के तरफ से इंपैक्ट में आता है तो आप यहाँ से दोनों टीमों के तरफ से सारे खिलाड़ियों का रिकॉर्ड है। देखो विंशु विनोद खेले ना इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, अगर खेलते हैं और इंपैक्ट में आ जाते हैं तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि बहुत कम लोग इनको टीम में ट्राई करेंगे। लेकिन मुझको लगता है सूर्य कुमार यादव इंपैक्ट खिलाड़ी अंदर आएंगे। बाकी यहाँ से और जितने भी खिलाड़ी हैं जैसे नुवान थुसारा हो गए, रोमारियो शेफर्ड हो गए, सबका रिसेंट फॉर्म लिखा हुआ है। अगर दोस्त बात की जाए तो पांचवा मुकाबला आप लोगों को 24 मार्च साढ़े सात बजे संडे के दिन नरेंद्र दामोदर दास मोदी Ahmedabad के ग्राउंड पे होता हुआ दिख जाएगा, जो कि बैटिंग पैराडाइज विकेट रहने वाला है, जहां पे तेज गति के गेंदबाज बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे देखो ओवरकास्ट कंडीशन दिखाया जा रहा है, बट I think बारिश नहीं होनी चाहिए। 170, 180, 190 वाला ये ग्राउंड रहता है, मतलब बैट्समैन बहुत इंजॉय करते हैं। 12 टोटल विकेट गिरे हैं पिछले पांच मैचों में, जहां पे देखिएगा तो पेसर्स ने ही 10 विकेट निकाले हैं और दो विकेट मात्र स्पिनर्स को मिल पाया है। अगर वेन्यू के हिसाब से टॉप परफॉर्मर की बात की जाए तो शुभमन गिल भाई पांच मैच में लगभग देखिएगा यहाँ पे तिहत्तर रन करके ही ये आउट होते हैं। साई सुदर्शन पांच मैच में लगभग इक्यावन रन करके आउट होते हैं, इक्यावन की वेन्यू एवरेज है। सूर्या की पांच मैच में लगभग चालीस की वेन्यू एवरेज है।
मोहित शर्मा का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। हर पांच मैच में तीन दशमलव छः विकेट, मतलब हर मैच में तीन विकेट इस ग्राउंड पे निकालते हैं। समझ रहे हो भाई कितनी बड़ी चीज़ है ये। आ, आ, ये जो खिलाड़ी हैं इनका नाम नहीं ये पूरा शो हो रहा है, दो मैच में दो विकेट है। रवि विश्रन कोई खिलाड़ी हैं, देख सकते हो। बाकी पीयूष चावला दो मैच में 1.5 विकेट पर विकेट निकालते हैं यहाँ पे इस ग्राउंड पे। रिसेंट मैच की बात की जाए तो जीटी सीएसके का मैच था 200 वाला, यहाँ पे गया है, देख सकते हो 214 जीटी की टीम बनाई थी, जवाब में सीएसके 141 बना पाई थी। छह विकेट पेसर्स मात्र तीन विकेट स्पिनर्स निकाल पाए थे। जीटी की टीम 233 रन, एमआई की टीम 171 बना के ऑल आउट हो गई थी। नौ विकेट पेसर्स मात्र तीन विकेट स्पिनर्स। अगेन 188 यहाँ पे जीटी की टीम एसआरएच की टीम चेज नहीं कर पाई थी एक सौ चौवन। यहाँ पे 17 विकेट पेसर्स ने अकेले निकाला था। फिर दे, देखोगे 227 रन जीटी की टीम, एलएसजी की टीम एक सौ इकहत्तर, सात विकेट के नुकसान पे सात विकेट पेसर्स। तो पिछले जो चार मैच खेले गए हैं पेसर्स लगभग 90 परसेंट विकेट तो पेसर्स के ही खाते में जाते हैं और स्कोर लगभग 200 यहाँ पे तो यार कॉमन स्कोर है 200, आप देख सकते हो तीन मैच में 200 का स्कोर देखने को मिला है। निश्चित तौर पे फ्रेश विकेट रहने वाली है, हम लोग 190 प्लस यहाँ पे मान के चल सकते हैं, ठीक है। अब अगर बात किया जाए जब दोनों टीम आपस में खेलती है तो कुछ टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी, जहां पे सबसे पहले सूर्या का नाम निकल के आ रहा है अगेंस्ट जीटी चार मैच में 200 रन लगभग 50 की औसत है, 103 इनका हाईएस्ट स्कोर है। ईशान किशन तीन मैच में नवासी रन 45 हाईएस्ट स्कोर है। रोहित शर्मा का चार मैच में बयासी रन 43 हाईएस्ट स्कोर है। गिल 11 में 409 129 हाईएस्ट स्कोर है। पिछले साल ये गजब तोड़ रहे थे, एक मैच मुझको अच्छे से याद है एमआई के अगेंस्ट क्या मारा था इन्होंने। साई सुदर्शन दो मैच में संतावन रन तैंतालीस हाईएस्ट स्कोर इनका है। आकाश मधवाल एक ही मैच में चार विकेट निकाले अगेंस्ट जीटी, तो ये खिलाड़ी खेलेगा तो इन पे जरूर फोकस करना। मोहित शर्मा मैं कह रहा हूँ ना अट्ठारह मैच में इकतीस विकेट है, गजब ये खिलाड़ी हो सकता है, मतलब इनको बहुत सारे लोग अवॉइड करेंगे। राशिद खान चौदह मैच में 107 रन 20 विकेट भी इनके नाम है और इन्होंने पिछले साल बैटिंग भी बहुत गजब की थी आईपीएल में, आपको याद होना चाहिए। अब देखो प्लेयर्स बैटल देख लेते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है ग्रैंड लीग के लिए। शुभमन गिल को हार्दिक पांड्या ने दो बार आउट किया है, ए मडवाल ने भी दो बार आउट किया है। मडवाल से उतना नहीं फंसते लेकिन हार्दिक पांड्या से शुभमन गिल फंसते हैं। वृद्धमान साहा को मडवाल ने एक बार आउट किया है, बुमराह ने भी एक बार आउट किया, लेकिन बुमराह को मारा भी है बहुत साहा ने, देख सकते हो। साई सुदर्शन को एक बार यहाँ पे के कृतिकिया ने आउट किया है, चावला ने आउट नहीं किया है। केन विलियमसन को श्रेयस गोपाल ने एक बार आउट किया, हार्दिक पांड्या ने तेईस बॉल में इकतीस रन देके एक बार आउट किया है। इसी तरह जितने खिलाड़ी हैं सबका यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे राशिद खान ने रोहित शर्मा को तीन बार आउट किया, इक्कीस बॉल में बत्तीस रन खर्च किए हैं। विजय शंकर ने एक बार आउट किया है, सूर्य कुमार यादव को विजय शंकर ने एक बार आउट किया है, जोशुआ लिटिल ने भी एक बार आउट किया, लेकिन जोशुआ लिटिल को मार भी पड़ी है। अब जब दोनों टीम आपस में खेलते हैं तो टॉप परफॉर्मर की बात की जाए, कुछ टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी हैं जहां पे आप लोगों को शुभमन गिल एक कॉमन नाम देखने को मिलेगा, सूर्य कुमार यादव का आप लोगों को एक कॉमन नाम यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, मोहित शर्मा आप लोगों को एक कॉमन नाम देखने को मिलेगा, ठीक है। मोहित शर्मा बोल रहा हूँ, रोहित शर्मा नहीं बोल रहा हूँ, बॉलर वाले मोहित शर्मा।
हार्दिक पांड्या आप लोगों को एक कॉमन नेम देखने को मिल जाएगा। रोहित शर्मा का भी नाम वैसे मान के चल सकते हो। नीचे आओगे तो अगेन शुभमन गिल का नाम देखने को मिल रहा है। फिर यहाँ पे आप लोग देखिएगा तो अगेन शुभमन गिल का नाम देखने को मिल रहा है। शुभमन गिल को आप तो स्मॉल लीग में कैप्टन जरूर बना लेना। देखो मोहित शर्मा का अगेन यहाँ पे नाम रिपीट हो रहा है, तो आज के मैच में मोहित शर्मा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो ये जो कुछ चीज़ें हैं ना ग्रैंड लीग में आप लोग मतलब अच्छी रैंक लाना है तो, तो इन सब चीज़ों को आप लोग ज़रूर अपने ध्यान में रखना, जो कि मैंने आपको वीडियो में बताया। बाकी चलिए देखते हैं हमारी क्या कुछ टीम बनकर रेडी हो रही है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन, वीडियो को देख कर आना, ठीक है, तभी जो चीज़ें मैं आपको समझाऊंगा आप अच्छे से समझ पाओगे। और लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, ये इंपॉर्टेंट काम है, प्लीज़ कर लेना। ईशान किशन, वृद्धमान साहा का ऑप्शन है, दोनों देखो अपने अपने टीम की तरफ से आप लोगों को ओपन करने वाले हैं। आप जिसके चा-, साथ चाहो उसके साथ जा सकते हो। फिलहाल देखो जनता तो ईशान किशन के साथ जा रही है, तो फिलहाल मैं भी सेफ्टी पर्पज से ईशान किशन को ले रहा हूँ। ग्रैंड लीग में वृद्धमान साहा को टीम में जरूर ट्राई करना, यहाँ तक कि आप लोग इनको कैप्टनसी भी दे सकते हो। बैटिंग सेक्शन से शुभमन गिल इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, स्मॉल लीग में कैप्टनसी मटेरियल मस्ट पिक वाले खिलाड़ी, 50 की हेड टू हेड में इनकी औसत है और मैंने दिखाया है कॉमन खिलाड़ी में इनका बार बार नाम रिपीट हो रहा था। रोहित शर्मा देखो कैप्टनसी इस साल नहीं कर रहे हैं और अच्छी बात है कि इनके ऊपर प्रेशर नहीं रहने वाला है, तो हो सकता है खुल के खेले, तो इंपॉर्टेंट है। सूर्य कुमार यादव हो सकता है प्लेइंग इलेवन में ना रहे, लेकिन इंपैक्ट खिलाड़ी में आप लोगों को ये आते हुए दिख सकते हैं, तो इंपॉर्टेंट है। केन विलियमसन देखो खेलते हैं कि नहीं खेलते हैं, और अगर खेलेंगे तो मस्ट पिक वाले खिलाड़ी रहने वाले हैं, ठीक है, तो खेलेंगे तो 100% हम लोग अपनी टीम में ट्राई किया जाएगा। फिलहाल देखो साई सुदर्शन का विकल्प है, जो लोग चाहे इनके साथ जा सकते हैं। तिलक वर्मा का विकल्प है, आप इनके साथ जा सकते हो। और अगर जीटी का टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो तो आप लोग यहाँ पे से डेविड मिलर के साथ जा सकते हो। एमआई का टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो तो आप लोग टीम डेविड के साथ जा सकते हो। तो David Miller, Tim David grand league में जरूर आप लोग ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग के नजरिए से फिलहाल मैं साई सुदर्शन के साथ जा रहा हूं। अगर केन विलियमसन खेलेंगे तो 100% मैं अपने टीम में इनको ले लूंगा। ऑलराउंडर में हार्दिक पांड्या, अजमतुल्ला ओमरजाई जिस प्रकार का परफॉर्मेंस है, दोनों इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, कैप्टेंसी वाइस कैप्टेंसी आप चाहो तो दे सकते हो। नबी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी आप अपने टीम में बिल्कुल चाहो तो लेके चल सकते हो, लेकिन फिलहाल मैं अपने टीम में इनको नहीं ले रहा हूँ, मैं ड्रॉप करके चल रहा हूँ। बैटिंग क्रम नीचे रहने वाला है और श्योरिटी नहीं है कि बॉलिंग करेंगे कि नहीं करेंगे, और अगर करते भी हैं तो मुझको नहीं लगता है कि एक से दो ओवर से ज़्यादा ये बॉलिंग करेंगे, तो फिलहाल मैं इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ। और स्मॉल लीग का यहाँ से कोई सेफ खिलाड़ी दिख नहीं रहा है। बॉलिंग सेक्शन से देखो जसप्रीत बुमराह चाहे किसी भी इनिंग में बॉलिंग करें इंपॉर्टेंट है, राशिद खान चाहे किसी भी इनिंग में बॉलिंग करें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद देखो मोहित शर्मा को मैं अपने टीम में ट्राई करूंगा, स्पेशली फर्स्ट इनिंग के बॉल में मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं। बाकी ग्राड कोटजे जिस प्रकार का इनका वर्ल्ड कप गया है, मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं। और मैंने विकल्प आप लोगों को बताया है, जो खिलाड़ी देखो नूर अहमद को सेकेंड इनिंग के बॉल में ले सकते हो, स्पेंसर जॉनसन अगर खेलेंगे जीटी की टीम फर्स्ट बॉल करे तो आप इनको चाहो तो ले सकते हो, और अगर नहीं भी खेलते हैं इन फ्यूचर अगर आगे टूर्नामेंट में खेलेंगे ना तो रिकॉर्ड तो मैं आपको बता ही रहा हूं, तो आप ध्यान में रखना, और वीडियो तो आप लोगों के लिए चैनल पे आते रहती है तो इस चीज़ का ध्यान रखना। अब देखो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो आप शुभमन गिल के साथ जा सकते हो जिनका कि रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, सूर्या के साथ जा सकते हो, रोहित के साथ जा सकते हो, हार्दिक के साथ जा सकते हो, अजमतुल्ला उमरजाई के साथ जा सकते हो, बुमराह फर्स्ट इनिंग में जा सकते हो, राशिद खान दोनों इनिंग में जा सकते हो, ठीक है।
कैप्टनसी फिलहाल मैंने सेफ्टी पर्पज से हार्दिक को दिया, वीसी के तौर पे अजमतुल्ला उमरजाई के साथ जा रहा हूँ। हार्दिक चार नंबर पे बैटिंग करेंगे, प्लस चार ओवर नहीं तो दो ओवर तो आप इनसे एक्सपेक्ट करके चल ही सकते हो। अजमतुल्ला उमरजाई छः नंबर पे बैटिंग करेंगे और अगर जीटी की टीम फर्स्ट बॉल करेगी तो डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं, प्लस चार ओवर I think ये अपने कंप्लीट करने चाहिए। तो ऑलराउंडर कैपेबिलिटी को देखते हुए मैं दोनों ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ। बाकी रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव और गिल के साथ भी आप चाहो तो बिल्कुल जा सकते हो। बाकी आफ्टर टॉस जो भी मेरी फाइनल टीम होगी और ग्रैंड लीग की वीडियो अगर आप लोगों को चाहिए तो आप इस वीडियो पे कमेंट करके बता सकते हो, मैं आप लोगों के लिए स्पेशल ग्रैंड लीग की वीडियो बता दूंगा। बाकी इस वीडियो में मैंने आप लोगों को ग्रैंड लीग के कुछ खिलाड़ी बताए हैं जिनको कि आप लोग रोटेट करके ग्रैंड लीग में बहुत अच्छी रैंक ला सकते हो, तो इस चीज़ का ध्यान रखना भूलना मत। Cric2580 लिख करके सर्च करके आ सकते हो, आना तो चार नवंबर का पिन मैसेज होगा, चेक कर लेना। बिल्कुल free team after toss provide कराई जाती है। बाकी दोस्तों छोटा चैनल लेकिन आप लोगों को बड़ी बड़ी इन्फॉर्मेशन इस चैनल पे मिलती है। दस हज़ार सब्सक्राइबर के हम लोग बहुत करीब हैं, तो जल्दी से करवा देना। बाकी कमेंट करके बताओ वीडियो आपको कैसे लगा। मिलता है एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक गुड बाय।